इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये जानकारी विकिपीडिया और नोटबुक से ली गई है। कृपया कुछ भी दवा और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। खुद से दवा और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by MD Meditube.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, MD Medi Tube में फिर एक बार आपका स्वागत है। आज बात करेंगे बच्चों में कॉमन यूज होने वाला, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला एक सस्पेंशन सिरप के बारे में, जो कि एक एंटीबायोटिक सस्पेंशन है जिसके नाम नॉरमेट्रोजिल ओ। आज इसके बारे में पूरी डिटेल्स में सब कुछ जानेंगे, ये कौन सा चीज़ में यूज होता है, क्यों डॉक्टर सबसे ज़्यादा इसको यूज लेते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है इसको लेने के बाद, क्या डोज रह सकता है, किन किन बच्चों को ये दिया नहीं जा सकता, सब कुछ आज पूरी डिटेल्स में जानेंगे, पूरी जानकारी देंगे। पूरी जानकारी के साथ बने रहिए क्योंकि आधा अधूरा जानकारी जानलेवा भी हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Subscribe our channel MT Medi Tube, one step learn of advanced medical knowledge.
जो कि मैंने पहले बताया, आज बात करेंगे नॉरमेट्रोजिल ओ सस्पेंशन के बारे में, जिसको लिकार फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा मार्केट में लाया जाता है। इसके प्राइस 48 से लगाकर 50 रुपया के बीच में आपको हर मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा 60 एम एल के पैक। जो प्राइस मैंने बताया, जो टाइम के साथ साथ अपडेट हो सकता है। इसके अंदर कंटेंट्स है मेट्रोनिडाजोल 100 एम जी और Ofloxacin 50 एम जी, इन दोनों के कॉम्बिनेशन में ये बनाया जाता है। Ofloxacin इसके अंदर जो है वो एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है, जो कि फर्स्ट जनरेशन का फ्यूरोक्विनोल ग्रुप के दवा है, जो बैक्टीरिया के सेल सिंथेसिस को ख़त्म करके बैक्टीरिया को नष्ट करता है और आराम देता है। और दूसरा जो मेट्रोनिडाजोल मिलाया गया है वो भी एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट है, वो पैरासाइटिक और एनोबेरिक बैक्टीरिया को ख़त्म करके दस्त से राहत देता है। आप जान लेंगे डॉक्टर इसको सबसे ज़्यादा यूज क्यों लेते हैं।
दस्त की बीमारियों में सबसे ज़्यादा ये यूज लिया जाता है।
बच्चे को बार बार दस्त आ रहा हो, 3 से 4 बार, 5 बार, या पानी जैसे स्टूल हो रहा हो, इस टाइम ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है और अच्छा रिजल्ट भी देखा गया है, उसको कम करके अच्छा रिजल्ट देता है। diarrhea के मामलों में diarrhea को रोकने के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। कभी-कभी बच्चों का पेट में दर्द होना, पेट में मरोड़े आना, उनमें बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है, उनको कम करके बहुत ज़्यादा मदद करता है। डिसेंट्री नाम की एक बीमारी है जिनमें बच्चों को बहुत ज़्यादा दस्त लगता है, उन बीमारी को ठीक करने के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम से राहत देने के लिए भी कभी-कभी डॉक्टर के एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ये यूज लिया जाता है। और दूसरे एक यूज है जो कि डेंटल इन्फेक्शन या दांतों में, मसूड़ों में इन्फेक्शन हो गया हो, कहीं पर भी खून जम गए हो, पास जम गए हो, उनको इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। और बच्चों का पाइल्स को ठीक करने में भी बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है। डॉक्टर द्वारा सबसे नंबर 1 पसंद का मेडिसिन है। स्टोमक में इन्फेक्शन हो यानी आंतड़ी में कहीं पर भी इन्फेक्शन हो गया हो, उसको ठीक करने के लिए ये बहुत ज़्यादा यूज लिया जाता है, बहुत रिजल्ट भी अच्छा देखा गया है। ऐसे ही यूज लिया जाता है। जो मुख्यतः यूज था मैंने बताया, और दूसरे प्रकार के भी यूज हो सकता है जो डॉक्टर उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग लेते हैं। आप जान लेंगे इसको लेने के बाद साइड इफेक्ट क्या हो सकता है। दोस्तों इसको डॉक्टर के परामर्श से ही लेना, खुद से ना लेना। इसको ज़्यादा दिन लेने के बाद नोजिया, वोमिटिंग जैसी प्रॉब्लम हो सकता है बच्चों को, बुखार भी आ सकता है, मुख में मेटालिक टेस्ट लग सकता है, एलर्जिक रिएक्शन भी दे सकता है। ऐसे ही कुछ साइड इफेक्ट देखा गया है। जब भी आपको कोई अनडिजायरेबल साइड इफेक्ट मिले आप मेडिसिन को तुरंत बंद कीजिए और डॉक्टर से मिलिए जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सके। ये मेडिसिन ना देके या डोज एडजस्ट करके। तो आगे बढ़ते हुए इसके कुछ डोज जान लेंगे, क्या डोज हो सकता है। डोज बच्चे का वेट तथा एज देख के और स्थिति का गंभीरता देख के डॉक्टर निर्धारण करता है। फिर भी जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज है, एक महीने से लगाकर छः महीने के बच्चे को पाँच एम एल दिया जाता है। पूरी दिन में छोटा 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 भाग करके पिलाया जाता है। छः वर्ष से लगाकर बारह महीने के बच्चे की यानी एक साल के बच्चे को पाँच एम एल से लगाकर सेवन पॉइंट फाइव एम एल तक दिया जा सकता है। वो भी पूरे दिन भर भी छोटे छोटे हिस्सों में दिया जाता है। एक साल से लगाकर सात साल के बच्चे को सेवन पॉइंट फाइव से लगाकर टेन एम एल तक दिया जा सकता है। पूरी दिन में यही डोज रहता है। और दूसरे प्रकार के भी डोज हो सकता है, डॉक्टर रोग का गंभीरता और बच्चे का वेट देख के निर्धारण करता है। डोज जानने के बाद इसके कुछ सेफ्टी रूल्स जान लेंगे, किन किन बच्चों को ये दिया नहीं जा सकता, किन किन बच्चों में दिया जा सकता है। किडनी और लीवर के प्रॉब्लम में डॉक्टर के परामर्श के बिना ना देना, डॉक्टर डोज एडजस्ट करके या मेडिसिन चेंज करके दे सकता है। हार्ट के प्रॉब्लम में ये दिया जा सकता है, जिन बच्चों का हार्ट का प्रॉब्लम हो उनमें दिया जा सकता है, वो भी डॉक्टर के सलाह के साथ। दोस्तों छोटा इन्फॉर्मेशन के साथ पूरी जानकारी देने की मैंने कोशिश की। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना आगे ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। मिलता है अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।